स्वाइलो दोस्तों, Welcome to my channel और आज किस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Quadratic Equation का Practice at 2.2 का Question No.10 अब आपको पता है Question No.9 इससे पहले मैंने Solve कर चुका हूँ 9 तक के जो भी Question है अब हम लोग यहाँ पर Solve करेंगे Question No.10 तो यहाँ पर देखो क्या है, सबसे पहला काम करना है कि सारे Terms को Left Side मर लेकर आजाओ 25m2, 9 जो है Right में, Left में चला जाएंगा Right में Plus में, Left में कहा जाएंगा? Minus तो यह आपका आगया Quadratic Equation Right में 0 और Left में सारे Terms ठीक है, लेकिन अगर आप देखोंगे General Form को देखोंगे Quadratic Equation का तो यह है AX Square Plus BX Plus C Equal To 0 AX Square Plus BX Plus C Equal To 0 अब आप देखो AX Square वाला Term यहाँ पर है, X की जगाँ पर M यूज किया है लेकिन BX मतलब यहाँ के इसाब से M आना ज़ी है तो M वाला Term तो है नहीं, तो यह वाला Term 0 होगे, यह वाला Term यहाँ पर है यह नहीं, सिर्फ First और Third Term है First और Third Term है, तो आप इसको कैसे सॉल करेगी जब भी First और Third Term होता है, तो कैसे सॉल करते है, एक Formula है, जो आपने बच्पन में पढ़ा होगा A square minus B square, यह Formula है, यह Formula के मदद से हम लोग को सॉल करना है तो यह Formula क्या होता है, कि यह Formula होगे, A minus B multiply A plus B, यह उसका answer है Formula का, A square minus B square को कैसे लिखते है, A minus B और A plus B, ठीक है अब आप देखो, यह आपका A है, इसको A बनाना है, इसको B बनाना है, अब कैसे बनाओंगा मतलब कोई जो भी टाम है, उसको पर square होना चाहिए, यहाँ पर A के उपर जैसे square है तो मैं अगरो 25, यह आपका perfect square है, तो perfect square, किसका square आता है 25, 5 का square आता है ठीक है, तो 5 का square क्या हो जाएगा, 25, यहाँ पर M square है, तो M square लिखो, यहाँ पर minus लिखो अब 9 भी perfect square है, किसका square है, 3 का, तो 3 का square लिख सकता हूँ कि निमे, लिख सकता हूँ ना, हाँ आप देखो, यह दोनों का उपर square है, तो मैं इसको common ले लेता हूँ, 5 M, और उसको पर लगा दूँगा, square आरा समझ में, इसके बाद यह 3 का square, तो अगर आप देखोंगे, यह यह जो अंदर वाला time है, यहाँ पर देखो, square के निच्छे A है, यहाँ भी square के निच्छे A बन जाएंगा, मतलब 5 M तुम्हारा क्या है, A है, 5 M तुम्हारा क्या है, A है, और यह 3 क्या है, तुम्हारा B ह केसाब से यहाँ पर, put कर दो, formula क्या है, A square minus B square का A minus B, मतलब 5 M minus 3, और 5 M plus 3, यह दोनों उसके क्या हो गया है, इस तरह से formula आगए, ठीक है, आप क्या करेंगे, आपके दो bracket होते है, गौड़री equation में तो उसके बाद क्या करते हैं, दोनों को 0 से equate कर देते हैं, तो इसको भी 0 से equate कर देंगे, और इसको 0 से equate कर देंगे, यह वाले को भी, अब मुझे M निकालना है, M निकालने का सबसे पहले यही है कि जो numbers है, उसको एक side लेकर जाओ, क्या करो, number को एक side लेकर जाओ, तो minus 3 को मैं उदर लेकर जाओंगा, तो क्या हो जाएंगा, प्लस 3 हो जाएंगा इसी तरह से यह प्लस 3 को उदर लेकर जाओंगा, तो क्या हो जाएंगा, minus 3, हाय समझ में, अब 5 और M multiply में, तो मुझे M निकालना है, 5 अटाना पड़ेंगा, multiply को उदर लेकर जाओंगा, क्या होगा, उदर लेकर जाएंगे, तो divide हो जाएंगा, तो हमारा answer आएंगा, 3 upon 5, क मतलब M के यहाँ पर दो roots हो, यहाँ पर quantity equation है, वह इसाब से दो roots निकलेंगे, एक आगया आगया आपका 3 upon 5, और एक आगया आपका minus 3 upon 5, तो इस तरह से यह question solve हो गया है,